तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फेसबुक पेज पर इनसाइट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, आप देखना चाहते हो कि मेरा फेसबुक पेज की वीडियोस कितनी ज़्यादा रिकमेंड हो रही हैं, कितनी सजेशन में जा रही है, रीच किया जा रही है, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि वो सब कुछ आप इनसाइट पर ही देख सकते हो। और अगर आपके फेसबुक पेज से मेटा की ऑफिशियल वेबसाइट से अगर इनसाइट का ऑप्शन ही मिसिंग है तो भाई देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे यहाँ पे इनसाइट का ऑप्शन अपने फेसबुक पेज पर ला सकते हो बहुत आसान तरीके से। तो फ्रेंड, वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड, अगर आपको आपके फेसबुक पेज पर इनसाइट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, आप जानना चाह रहे हो कि मेरे फेसबुक पेज की पोस्ट को कितनी रीच मिल रही है, कितनी वीडियोस को रीच मिल रही है, कितने लोगों तक मेरी वीडियो पहुंच रही है, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने इनसाइट में जाके कैसे चेक कर सकते हो। और अगर आपको इनसाइट का ऑप्शन ही शो नहीं हो रहा है फ्रेंड, तो उसको कैसे अपने फेसबुक पेज पर मेटा वेबसाइट में लाना है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है क्रिएटर के लिए कि भाई मैं अपने फेसबुक पेज पर कुछ भी नहीं किया हूँ, कोई भी मिस्टेक नहीं किया हूँ, फिर भी मेरा जो ऑप्शन है वो मिसिंग है। तो चलिए फ्रेंड, हम इस पर बात करेंगे बहुत आसान तरीके से, और मैं आज आपको लाइव बताऊंगा कि कैसे आपको इनसाइट का ऑप्शन अपने फेसबुक पेज पर मेटा में लाना है। तो यहाँ पे आप ये प्रोसेस अपने मोबाइल फ़ोन पर भी कर सकते हो और आप चाहो तो डेस्कटॉप में एज अ सेम जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको सिंपल वे में सबसे पहले मोबाइल फ़ोन पर अगर आप प्रोसेस कर रहे हो फ्रेंड, तो यहाँ पे आपको आपके मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है, गूगल क्रोम ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट करने के बाद जैसे आप गूगल क्रोम ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लोगे फ्रेंड, उसके बाद आपको सिंपल वे में करना क्या है, यहाँ पे आपको आपका गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करके यहाँ पे आपको उस पर्टिकुलर पेज पर आ जाना है जहाँ पे आपका इनसाइट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। और मैं आपको एक बात और बता देता हूँ फ्रेंड, आप उस पर्टिकुलर पेज के फुल एडमिन होना चाहिए, फुल कंट्रोल आपके हाथ में होना चाहिए, यानी कि वो पेज आपने क्रिएट किया हो, कोई दूसरा बंदा का क्रिएट किया है तो हो सकता है कि उसने आपसे वो टूल छुपा के रखे हों, एक्सेस नहीं दिया हो। तो इसलिए फ्रेंड, अगर आप अपने उस पर्टिकुलर पेज के एडमिन हो, आपके पास फुल कंट्रोल है, फिर भी इनसाइट का ऑप्शन आपको शो नहीं हो रहा है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। सबसे पहले फ्रेंड आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको यूजुअल वे में मेटा बिजनेस वेबसाइट पर आ जाना, मेटा बिजनेस सूट वेबसाइट पे आपको आ जाना। जैसे आप यहाँ पे आ जाओगे फ्रेंड, तो इस तरीके से आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे एक आपको थोड़ी सी बातों का ध्यान रखना है। जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमको इनसाइट मिसिंग है, यानी कि आपका ये फेसबुक पेज है, आप देख पा रहे हैं वीडियो क्लिप करके मेरा फेसबुक पेज है फ्रेंड। मैं इस पर केवल और केवल रील्स वीडियो अपलोड करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरा इनसाइट जो ऑप्शन होता है वो मिसिंग है। कैसे लाना है चलिए हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना, बहुत आसान तरीका है, एडिट ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर देना। जैसे आप एडिट ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इतने सारे जो टूल्स हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो insights वाले टूल पर फ्रेंड आपको आ जाना है। जैसे आप insights वाले टूल पर आओगे, यहाँ पे आपको देख लेना भाई कहाँ है, हाँ एनालाइज में आपको इनसाइट का ऑप्शन दिख रहा होगा। इनसाइट पे सिंपली आपको यहाँ पे टैप कर देना। जैसे आप यहाँ पे टैप कर दोगे उसके बाद सिंपली सेव कर देना फ्रेंड। सेव करने के बाद आप जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इनसाइट का ऑप्शन आपको शो होने लगा है। तो फ्रेंड इस तरीके से बहुत आसान तरीके से आप सिंपल वे में बिल्कुल कर सकते हो, इनसाइट का ऑप्शन अपने Facebook page Meta business suite में ला सकते हो। मैं आशा करता हूं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए। यार आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं करते हो, सपोर्ट कर लीजिए, सपोर्ट करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.